राम राम किसान बाईयो देपालपूर पस्व मंडी देख रहे आप जीला इंदोर मध्य परदेश से और 30 मई 2023 से लाइव देख रहे हैं तो आज बड़े दिनों के बाद हम तानी भेंस की मंडी में पहुँचे हैं जो आप सभी दोस्तों लोगों को कमेंड थे तो जरूर पूरी वीडियो देखे और चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें और सेर करें ऐसी वीडियो हम रोजाना आप लोगों के लिए घर बेठे लाएंगे तो आपके कुछ सुजा हो तो जरूर कमेंड में बताए पूरी पूरी वीडियो देखे तभी आपको पता चले जी आप 13 बेंस देख रहे हैं देपालपूर पस्मुंडी से और जे राम जी किता जुद्ध कितने दिन की ब्याईवी बेंस देख रहे हैं आप 7 लीटर दूद्ध बता रहे हैं ये बेंस की पीचे से कौलिटी देख लीजे आप पिट पिठ्था हाई चाल सिंगो की बनावर्ट फेस क्वालिटी और क्या मांग रहे आप एक पांच में अच्छा कहां की यह वेंस राजिस्तान की बैंस तो तामनें घ्रणा पाढ़ने यह अबर्धे स्टान में तो रहें कित्ती बैंस आ एक पाधान ⁫ तो देखें यह कित पाइनल अब देख लो आप पिच्चासी करता हैं जी बईया इनके पार्टनर मुमिन भीया खड़े हैं पिच्चासी अजा और देख लीजिए सभी ग्राथ लोग पहुंचे हैं अलग-अलग जगह से मिलते हैं जी बईया अपनों जाकर वह गाँ है जी बईया अंतर सिंग नाम है इना मुमिन भी नाम है आप कहां से आयो हत्याना से क्या नाम है खरीदी भेस अभी नीए भेस खरीदना गाई अच्छा घर से लाते हो बढ़िया रहती भेस और भी देख लीजिए नीए आप कहां से आयो वह जजवा लिए भेस लिए अपने लेना है किती एक बिग गई है एक बीकी हुई भेस देखते हम और बता रहे नब्बे अजार में सेल हुई है और तीसरे या चोथे ब्यान की बेस देख रहे है अज़र क्वालिटी देख किन ने खरीदी है खरीदी किन ने या क्यों कहां गई भेस अज़र कि मुला यहां लेने वाले अच्छा तो सेल होके जाती हुई देख लीजिए आप अज़र को आप यह आगे से देख लो आप इनकी तीन बेस बची हुई है तीनों बची है ना अच्छी बेस है तीनों कि राजेस्तान में कहां की हो है जालोर जंगल नहीं है जालोर किये जालोर से लाते हैं आप जालोर दोस्तो मंडी में पहुशने के लिए आप जीला इंदोर और तेसिल देपालपूर गाउं देपालपूर और कॉंटेक्ट करें एट थ्री वन डबल नाइन एट पॉर जीरो सेवन टूपर सबी बेस राजस्थान मारवार के जंगलों से किसान भाई से खरीट खरीट कर वेपारी भाई लाते हैं पहलवान साब की दामनी में पहुंचे हम सुबाज जी पमार जो सामने खड़े हैं और बड़िया बेस लाएं तो पुस्ते जी भी या नमस्कार किती बेस लाएं आज 20 बेस हैं कहां किये सब बाड़मेर राजस्थान की तो बीज बेस देख रहें आप जो अभी तक सेल हुई है चार बेस भी किये आज सबसे महेंगी में कहां तक किये बेस अभी खड़ी है एक लाग 10,000 की सबसे महेंगी वाली बेस है कौन सी हों तो आगे खड़ी तो उस पे मेजर मारते हैं देख लीजे आप इनकी सबी बेस कौन जी एक लाग 10,000 वाली बेस निकलाते हैं हम बाहर ओ डीटियल के साथ जानते हैं आप कहां सा आयो फुलांज क्या नाम है लाखंटावी वही की साइड निकले हैं एक मुझे हैं उस बेस को देखते हैं जो एक लाग दस हजार मांग रखी है तो पूरी डीटियल जानेंगे हम उसके बाद कवर करेंगे और कहां से हो आप हटाइडा से आया है दूसरे ज्यान में दिख रही है मुझे आगे लो और आगे अडर क्वालिटी पीछे से देख लीजिए हाइट में तो अच्छी है भहिया के सीर तक जारी है और बाउजी जो नाम से पेचाने जाते हैं कि खड़े हैं सामने कि पहलवान साब जो चम्मल वाले हैं प्रूसर दुखाओ आया है थानी वेसे मिल रही है अभी तक तो कम देखने को मिली दी तो बह्यां से ब्यान में हो दूसरे में दूद कितना देतेगी दूद कितने दिन की जनी हुई यह बच्चा है इसका इसका फाइनल क्या लगेगा इसके फाइनल एक बस देने वाले हैं एक फाइनल एक पच्चिस माँआ रहे हुँ तो एक दस चावदा किलो दूद बता है बाडमेर राजस्थान की वेश देख रहे हैं आप वीडियो के माध्यम से देख लीजिए आप जहां तक नजर जाएगी आपको बहस सी बहस दिखेगी गर्मी में अच्छी व्यवस्ता है देपालपुर पशुमंडी में जो पानी की व्यवस्ता है एक बैस जो मिनी बोलते मिंडा बैस देखते हम पुरी जानकारी लेते हैं अच्छी व्यवस्ता है हाइट चाल फिट पुट्ठा अडर क्वालिटी सभी आप देख लीजिए उसके बाद इसकी जानकारी लेते हम तो देख लीजिए यह बच्चा इसका दो चार रोचका है कितना दूद्देगी वही है क्या मांग रहे हैं इसके बहुत तरजार पांच पांच लीटर दूद्द बता रहे हैं और बहुत तरजार मांगें यादव साप बढ़नगर वाले की वेंस देख रहें आप इस साइट अरजुल्विया की वेंस देखते हम एक अच्छी वेंस बड़ी हाइट में ताजी जली होई देख रहें आप अच्छी हाइट में तो बड़ी भेंस है फुल हाइट में जी अरजुन विया कित्ती भेंस आज अच्छी बढ़ी वाली कित्ता दूद्द देदेगी कौन से में जनी हुई है यह तिसरा कित्ते दिन की जनी दस दिन की क्या मांगने बड़ी का मांगने का क्या है एक पट्चीस तो दोस्तों अरजुन विया की वेंस देख रहे हैं एक लाग पच्छीस जार इसकी मांगे 14 लिटर अभी तैयार और दूद बढ़ने की उम्मी 16 लिटर देगी अच्छा इसकी पिंचान उजर वकिमत मांगे पिंचान तो दोनों बेस अच्छी दिखाई अरजुन विया ने बड़ी बड़ी अच्छे दाम पर मिलेगी अगर बैठक पर हम दोनों करें तो करीब दो लाक में छुट सकती है मंडी से देख लिजिए और ली ली क्या कौन ची में से कहां से हो उनेल से हो जीला हम और भी वेंस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं देख लिजिए बढ़ती हुई वीड देपालपूर मंडी में और कुछ दिनों से यहां पर भेंस में कमी दिखाई दीती आज फिर उठाओ दिखाया किसान की वेंस देखते हैं हम और पुरी जानकारी लेते हैं अच्छी बेंस है यह भी हाइट अच्छी है जीए देखते हैं कितना दूद है यह क्यों कितना हैं कितना दूद है बच्चा है और यह हमारे इस्टुडेंट सद्दाम खरीद लिक्या खरेली कित्ते में खरीदी एक लाक किसे लिए अच्छा एक लाक में यह वाली वेश्ट करीदी ए जो अपन देखके गए तो ही है क्यों कहां कि यह यह राणी वाड़ा की राजस्थान राणी वाड़ा की वेंस देख रहे आप हाइनल हो गई कितना दूद बताया एक लाक दूद कितना बताया टाइम का अच्छा बारा किलो दिन का दूद बता रहें शेल हो गई है वेंस एक लाक में ली आपने आपने ली का से आप बड़ी कलमे आपका नाम पारसिंग चोदरी जीला कौन सा आपका इंदोरी यह वाली यह अच्छा कितने में ली भाया नभी अजार में और मांगे क्या थे एक दस एक दस आठ लीटर दूद की इन से ही खरें आप कहा के रहने वाले होगे खरें लीके और मेंस कहा की बताई राणी वाड़ा की तो यह बीक्यूई वेंस देख रहे हैं आप जो आट लीटर दूद की ग्यारंटी पर जा रही है ए लुक्षा ने जनी हुई है कौन सा में जनी है तिसरी में एक लाइव मिल्किंग देखते हम और देखते हम बिग गई क्या बेहां सिये आप बिकी बिकी किसकी थी किते मगई चाहिए सूदा कैंसल हुआ है बैयासी-चाहर में फाइनल होई थी और अगर वाल जी की बेहस देखेंगे हम वीडियो के माध्यम से तो देखते हैं क्या दूद खाली कर लिया कि इसका गाबन है कितने दिन लेगी पांस दिन क्या मांग रहे इसके रेक लाक किता देदे की दूद अनुमान आठ लीटर दूद बता रहे हैं गाबन भेंश देख रहे हैं अग्रवाल जी की भेंश है तो अग्रवाल जी की एक भेंश सेल हुई है उसकी लाइव मिलकिंग हो रही है तो पूरी जानकारी ले लेंगे हम देख लीज़े आप अब करें मिलक्त करें देख लिए तो गन्नू ब्र्वी अनुकर अब 6189000 रुप cries हैं और खारिदने वाले कौन औरो गन्नू आ खरिदने वाले कौन है आप हो अच्छा सुम्ठा गाउं जा रही है सेलोकर 84 84000 में तो अगरवाल जी की बहुत गन्नूबिया खोल के दिखा रहे हैं पूरी डीटियल लेते हम अच्छी बहुत से बड़ी हाइट में चिका कित्ता है खोड़ी आगे लो दुफ में एक बार हाइट पिट-पुठा चाल सभी दिखा देते हम अच्छी बहुत से कित्ते दिन की जन एक टाइम का पतला है ना आज सब्सक्राइब कौन से ब्यान में यह तीसरा में क्या मांग रहे हैं एक पेंतिस मांगने के हैं और बैठक पर देखते हैं कहां तक छुट सकती है अच्छा आज कित्ती वेसे गन्नूबिया आज तीस बेसे तीस सेल कित्ती होई पंद्रा-सोल अब इग गई है दान देख लीजिए वेस के जो वेस खुद दिखा रही है कि अच्छी सेट जो इंदोर वाले उनकी डामनी से आप वेस देख रहे हैं और यह बड़ी सोना पख़डा है इरानी यह खुलवाव अब तो यह वाली है हाँ एक मेरे इसाब से जो मुझे पसंद है वो भेस खुलते हम तो दोस्तों आप खरिदने के लिए कॉंटेक्ट भी कर सकते हैं 831-9984072 पर और हाइट अच्छी है पूंश लंबी है जो दारु भेस की यही पेचान होती है इसका क्या मांगने का मांगने का एक 21 एक 21 और दूद पांस लेटर है और मालिक जो बेंस के खड़ें इदर अगरवाल जी अगरवाल मांगने के गासी सेट अचाफरावेस खड़ी है मंडी में तो पहुंचाओं में उसके पास किसकी है वही आया है बिग गई क्या है एजा बाकडी है और मालिक नहीं है यहाँ पर आपने ली किती बेंस ली कहां से हो सनावदा जिला पिंदोरी लगता तेसील कौन सी है अच्छी बेंस है और और भी बेंस है अपने पास किती है बंदरा बेंस है पंद्रा बेंस है पंद्रा बेंस है यह के पास और चार और बढ़ जाएगी गजुब्या की दामनी से बड़ी भेंस जो फुल हाइट में है वो कवर कर रहे हैं तो जानते हैं इसकी पूरी डिटियल हाइट में तो अच्छी है उधर लो पीछे से देखते हैं अडर बहुती शानदार और अच्छी बड़ी बेंस देख रहे हैं आप करीब मेरे इसाब से 8-9 लिटर दूद्ध क्या मांग रहे हैं इसके 25 दूद्ध बता रहे हैं तो अच्छी बेंस लाते हैं गजुविया बड़ी बड़ी सिलेक्ट करके जो हम वीडियो में हर बार जब भी इसकी वीडियो बनाते हैं तो थीके विया बांदो बांदो आठ लीटर दूद्ध बता रहे हैं टाइम का एक 25 मांगे फिर भी दोस्तों एक पांच एक दस तक फाइनल समझ सकते हैं इसको बिग गई है ना एविया तो यह बहिया जो अमारे योटूब सस्क्राइबर है उन्होंने आपने खरी दी तो बहिया ने खरी दी यह वेंस और कपकी जन्यूई दाता है पिच्चाइब जन्यूई कब की है यह तीन चार दी पिच्चाइब अजार में लिए आपने खरी दी क्या मांगा था इसका एक पांच एक पांच मांग रखी थी और दूद निकालना है भी अपका नाम हाइनल की मते हैं पिच्च्यासी अजार आपका नाम कहां से रहने वाले सेजवानी से जिला इंदोर में है दोस्तों यह लास्ट वेंस होगी हमारी जो आप वीडियो के मात्यम से देखेंगे क्योंकि अब एंडिंग में पहुंच चुके हैं और यहां पहुंचे हम अनुवर विया के यहां तो अनुवर विया से मिलते हैं नमस्कार विया कैसे हो बढ़िया ओ तो देखते हैं अच्छी वेंस खुलवा के अनुवर विया की वेंस देखते हैं खिचो इसको पहले वेंस देख लीजिए पूरी चाल के साथ हाइट के साथ और छे थन में दिख रही है तो मैंको अच्छा पांस थन की वेंस देख रहें आप यह कौन से वियान में अनुवर विया दूद कित्ता है दूद इसके पाद अभी है पांस साड़ा पाद में ताजी यह देने में